कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएँ। नमस्कार, Prabhat Khabar के वीडियो सेक्शन में मैं पंकज आप सभी का स्वागत करता हूँ। साल 2015 में जब भारतीय जनता पार्टी Delhi का विधानसभा चुनाव हार गई तो उन्होंने कहा कि जनता ने एक प्रयोग के तहत हमें बाहर रखा है, आंदोलन से पैदा हुई पार्टी को मौका दिया है। एक बार फिर साल 2020 में पार्टी को हार मिली है। इस बार पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी कह रहे हैं, हम शायद जनता तक अपनी बात ठीक ढंग से पहुंचा नहीं सके। जीत पर बयानबाजी और चर्चा तो खूब हुई, लेकिन इस जीत ने कई सवाल हमारे सामने रखे हैं। क्या यह चुनाव राष्ट्रीय स्तर की राजनीति में कोई बदलाव लाएगा? दिल्ली चुनाव में मंत्री नेता सहित भाजपा के वरिष्ठ नेता कार्यकर्ता शामिल थे, तो क्या यह चुनाव राष्ट्रीय स्तर का था? दिल्ली चुनाव में मतदाताओं का मिजाज क्या था? क्या सिर्फ फ्री के बिजली पानी के वादों ने जीत दिला दी? क्या केजरीवाल को आतंकवादी बोलना, शाहीन बाग को चुनाव में अहम मुद्दा बनाना भाजपा के खिलाफ गया? सवाल कई हैं लेकिन जवाब ना के बराबर है। आइए इस वीडियो में इन सवालों के जवाब ढूँढने की कोशिश करते हैं। दिल्ली विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी को 70 में से बासठ सीटें मिली हैं। आठ सीट भाजपा के खाते में गई है, जबकि Congress का हाथ खाली रहा है। चुनावी घोषणा से पहले ही Delhi की जनता को लुभाने की कोशिश शुरू हो चुकी थी। केजरीवाल सरकार ने चुनाव में जाने से पहले जनता के बीच किन बातों को रखना है, किन मुद्दों पर जनता का ध्यान आकर्षित करना है, आपने देखा होगा कि इस बार केजरीवाल ने चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर कोई टिप्पणी नहीं की। यह एक रणनीति थी। Delhi में आपने स्थानीय स्तर के जमीनी मुद्दे उठाए जो लोगों की जिंदगी से जुड़े थे, लेकिन भाजपा अपने चुनाव अभियान में राष्ट्रीय मुद्दों को प्राथमिकता दी। इन मुद्दों के आधार पर ही भाजपा ने 2018 में छत्तीसगढ़ का और 2019 में Jharkhand का चुनाव अपने हाथों से गंवाया था। इसके बावजूद भी पार्टी Delhi में इन मुद्दों के साथ ही चुनावी मैदान में उतरी। परिणाम आपके सामने है। पूर्वांचल के वोटर किस तरफ थे? Delhi में आपको बासठ सीटें मिली हैं। जाहिर है पूर्वांचल के लोगों ने भी Arvind Kejriwal का साथ दिया है, लेकिन यह नहीं कहा जा सकता कि, कि पूर्वांचल के लोगों ने भाजपा को पूरी तरह नकार दिया। दिल्ली चुनाव में Bihar की तीन महत्वपूर्ण पार्टियां भी शामिल थीं, अपनी किस्मत आजमा रही थीं। उम्मीद लगी थी पूर्वांचल के उन वोटरों पर जो पार्टियों से परिचित थे। पूर्वांचल से रिश्ता रखने वाले Delhi मतदाताओं ने यह बता दिया कि चुनाव Delhi का है।
तीनों पार्टियों में से किसी एक उम्मीदवार ने भी जीत हासिल नहीं की। पहली बार था जब भाजपा और Congress जैसी राष्ट्रीय पार्टियों ने Bihar की क्षेत्रीय पार्टियों के साथ मिलकर चुनाव लड़ा था। BJP के साथ गठबंधन कर चुनाव लड़ी JDU और LOJPA ने भी किसी तरह अपनी इज्जत बचाई, लेकिन Congress के साथ मिलकर चुनाव लड़ी राजद चारों खाने चित्त हो गई। आम आदमी पार्टी के जिन उम्मीदवारों ने जीत दर्ज की उनमें से तेरह Bihar के रहने वाले हैं। यहाँ तक कि BJP को मिली सीटों में भी Bihar और पूर्वांचल के वोटरों का दमखम प्रमुख कारण रहा है। भाजपा ने जिन आठ सीटों पर जीत दर्ज की उनमें सात सीटें पूर्व और उत्तर पूर्व Delhi की हैं। इन्हीं इलाकों में पूर्वांचल और Bihar Jharkhand के लोग सबसे ज़्यादा रहते हैं। पूर्वांचलों के वोटिंग पैटर्न को लेकर 2019 के लोकसभा चुनाव में एक बात सामने आई थी। 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद सीएसडीएस ने पूर्वांचली वोटरों पर एक सर्वे कराया था। इस सर्वे में छप्पन फीसद पूर्वांचलियों ने लोकसभा के चुनाव में भाजपा को वोट दिया था। उनमें से 24 फीसद पूर्वांचलियों ने कहा था कि वह विधानसभा के चुनाव में आम आदमी पार्टी को वोट करेंगे। मतलब साफ था। अब वोट प्रतिशत से समझ लीजिए कि जो क्षेत्रीय पार्टियां Delhi में चुनाव लड़ी उनकी क्या स्थिति रही। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि किसी भी दल के उम्मीदवार को जीत हासिल नहीं हुई, किसी भी दल को एक फीसद से ज़्यादा वोट नहीं मिले हैं। दो सीटों पर लड़ी JDU को कुल जीरो दशमलव नौ एक फीसद वोट हासिल हुए। एक सीट पर किस्मत आजमा रही LOJPA को जीरो दशमलव तीन पाँच फीसद वोट मिले। सबसे दयनीय स्थिति RJD की रही, जिसे चार सीटों पर चुनाव लड़ा था और कुल जीरो दशमलव जीरो चार वोट फीसद ही हासिल हुए। पूर्वांचल के लोगों ने Bihar के मॉडल को नकार दिया। इन वोट प्रतिशत से तो यही अंदाजा लगाया जा सकता है। मुस्लिम मतदाता किस तरफ रहे? Delhi में बारह फीसद मुस्लिम मतदाता हैं। भाजपा ने इस चुनाव में खुलकर वोटों का ध्रुवीकरण किया, जिसका परिणाम भाजपा को भुगतना पड़ा। मुख्यतः मुस्लिम वोट Congress में जाते हैं, लेकिन इस बार आम आदमी पार्टी को मुस्लिम वोटों का सहारा मिला। सत्तर में से आठ सीटें मुस्लिम बहुल हैं। इनमें से मुख्य सीटें हैं ओखला, सीलमपुर, मटिया महल, चांदनी चौक, मुस्तफ़ाबाद, बल्ली मारान। भाजपा शाहीन बाग पर रणनीति के तहत आगे बढ़ती रही, जबकि आप चुप रही। ओखला सीट से आम आदमी पार्टी के अमानतुल्लाह खान ने बड़ी जीत हासिल की। उन्होंने इकहत्तर हज़ार आठ सौ सत्ताईस वोटों से BJP के ब्रह्मा सिंह को हरा दिया। दिल्ली चुनाव में यह जीत का बड़ा अंतर है। अंदाजा लगाया जा सकता है कि मुस्लिम वोटर किस तरफ थे। अब समझिए राष्ट्रीय स्तर पर इस चुनाव का क्या असर होगा। इस चुनाव में मिली जीत के बाद कुछ नेताओं के बयान पहले सुन लीजिए। शहर ने प्यार को वोट दिया है और नफरत को हराया है। पार्टी की राजनीति अब केवल Delhi तक सीमित नहीं रहेगी। जाहिर है आप Delhi के संयोजक गोपाल राय संकेत दे रहे हैं कि पार्टी राष्ट्रीय स्तर पर और मजबूत होगी।
एक और बयान सुनिए। यहाँ की जनता ने देश में एक नई राजनीति की शुरुआत की है। जनता ने यह साबित कर दिया है कि जो काम करेगा वही चुनाव जीतेगा। यह बयान आप नेता संजय सिंह का है। जाहिर है कि संकेत राष्ट्रीय स्तर पर और मजबूती के हैं, लेकिन वास्तविकता क्या है? स्पष्ट है कि Arvind Kejriwal को अभी राष्ट्रीय स्तर पर खड़ा होने में और वक्त लगेगा। आम आदमी पार्टी को निर्वाचन आयोग द्वारा प्रादेशिक पार्टी की मान्यता प्राप्त है। वह 2017 में पंजाब के मुख्य विपक्षी दल के रूप में उभरी थी। हालांकि उसकी राष्ट्रीय आकांक्षाओं को तब झटका लगा जब गोवा चुनाव तथा पिछले दो लोकसभा चुनाव में उसे सफलता नहीं मिली। 2019 में महज एक, जबकि Delhi के मतदाताओं ने दोनों बार लोकसभा चुनाव में इस पार्टी को नकार दिया। केजरीवाल ने साल 2014 में भाजपा के प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी के खिलाफ वाराणसी लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा था। उन्हें तीन लाख से अधिक वोटों से हार का स्वाद चखना पड़ा था। अभी Arvind Kejriwal को राष्ट्रीय स्तर पर खड़ा होने में और वक्त लगेगा।